जय हिंद। आज के class number आठ yoga and meditation योग एवं ध्यान की क्लास में आपका स्वागत है। दस मिनट की क्लास होने वाली है। आज हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करेंगे जो आपके पेपर में आते हैं। फाउंडेशन की बाकी के लिए आपको क्लासेस देखनी है तो हमारे इसी YouTube channel Prakash Pandey Satna में प्लेलिस्ट बनी हुई है। प्लेलिस्ट में सभी वीडियो पड़ी हुई हैं, आप जाकर जे देख सकते हैं। यदि आपको नहीं मिले तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। आपका पेपर ओ एम आर सीट में होने यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आने हैं, उसी संबंधित हम क्वेश्चन देने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में Whatsaap Group की लिंक है जिसपे हम बहुत सारी जानकारी, पीडीएफ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भेजते रहते हैं, आप उस ग्रुप में जुड़ सकते हैं। आइए बिना समय गवाए हुए आगे शुरू करते हैं। अब तक की क्लास नंबर में हमने क्वेश्चन नंबर 111 तक किया था, उसके आगे आज क्वेश्चन नंबर 112, किसने कहा है कि आसनों की संख्या निश्चित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए महर्षि पतंजलि ने, बी नंबर है आचार्य भिक्षु ने, योगीराज चरक ने या महर्षि वेद व्यास ने। 112 का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। हाँ, एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, लाइव चैट में आप लोग अपना गेस पॉइंट लिख सकते हैं, अपना जो भी मतलब आपको लगता है कि ए होगा, बी होगा, सी होगा, आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि जब आप लोग गलत बोलेंगे या कि सही बोलेंगे तो आपके एक बार मुंह में, जवान में वो शब्द आएगा। जब आप पेपर देने के लिए बैठेंगे और ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे तो आप लोगों को कई बार ऐसा माइंड में आ जाता है कि ये हो सकता है ना, तो आप लोग लाइव चैट में ए बी सी जो भी आपको सही लगे आप लिखा करिए, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 113 में चलते हैं। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह तथा ब्रह्मचर्य का सम्मिलित नाम है। 113 यम, आसन, नियम, प्रत्याहार। इसका राइट आंसर हो जाएगा यम, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके पहले भी हमने किया था, ठीक है, ठीक, आगे चलते हैं। योग दर्शन के अनुसार यम कितने प्रकार का होता है? योग दर्शन के अनुसार यम कितने प्रकार का होता है? आप लोग लाइव चैट में लिखिए, बिल्कुल लिखिए, ठीक है। हाँ, 114 का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, 5 होते हैं। योग दर्शन के अनुसार यम 5 प्रकार के होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। योग में कितने नियम बताए गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पिछले साल भी आया था, ठीक है। एक सेकेंड, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, योग में कितने नियम बताए गए हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा 115 का सी नंबर, ठीक है। कितने? 5 नियम। इसको आप देख लेना एक बार, इसको भी आप देख लेना, ठीक है, इन दो में से कोई एक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है एक सौ सोलह, निम्न में से निम्न में से कौन सा नियम नहीं है? तो क्या नियम नहीं है? अपवित्रता, संतोष, अपरिग्रह, स्वाध्याय। कौन सा नियम नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, हाँ आप लोग लाइव चैट में लिखा करिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, अपरिग्रह। ठीक है, नेक्स्ट, चित्त को एक जगह स्थिर करने को कहा जाता है। चित्त को एक जगह स्थिर करने को कहा जाता है ध्यान, समाधि, आसन, धारणा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि धारणा। आगे चलते हैं। मन को उसी विषय पर लगाए रखने को कहा जा कहा जाता है। मन को उसी विषय पर लगाए रखने को क्या कहा जाता है? क्या समाधि कहा जाता है, या ध्यान कहा जाता है, या प्राणायाम कहा जाता है, या प्रत्याहार कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मन को उसी विषय पर लगाए रखने को 118 का right answer option number B, ध्यान कहा जाता है। ठीक है, गुड राइट आंसर, बहुत अच्छा आपने आंसर दिया। योग सूत्राणी के रचनाकार थे। योग सूत्राणी के रचनाकार कौन थे? गौतम मुनि, पतंजलि, कपिल मुनि, विज्ञान भिक्षु। तो एक सौ उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, क्या हो जाएगा? पतंजलि। ठीक है, योग सूत्राणी के रचनाकार थे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, चरक संहिता का संबंध है, इंपॉर्टेंट, चरक संहिता का संबंध है किससे संबंध है? योग दर्शन से है, संख्या दर्शन से है, न्याय दर्शन से है, या इनमें से कोई नहीं? 120 का राइट आंसर हो जाएगा योग दर्शन से। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अष्टांग शिक्षा के अभ्यास पर कौन सा दर्शन बल देता है? अष्टांग शिक्षा के अभ्यास पर कौन सा दर्शन बल देता है? तो सांख्य दर्शन है, न्याय दर्शन है, योग दर्शन है, या उपर्युक्त सभी हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, योग दर्शन बल देता अष्टांग शिक्षा के अभ्यास पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पतंजलि के योग के अंगों की संख्या बताई गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पतंजलि के योग के अंगों की संख्या बताई गई है चार, आठ, बारह, सोलह। कितनी बताई गई है पतंजलि के योगों के अंगों की संख्या? लाइव चैट में आप लिख सकते हैं बिल्कुल। 122 का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर आठ। ठीक, इसका राइट आंसर आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग दर्शन के अनुसार जिन जीवन में उतार चढ़ाव वाले व्यक्ति का वचन सिद्ध होता है कहलाता है। योग दर्शन के अनुसार जिन जिन जीवन में उतार चढ़ाव वाले व्यक्ति का वचन सिद्ध होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? अहिंसा कहलाता है, आस्तेय कहलाता है, अपरिग्रह कहलाता है या सत्य कहलाता है। एक सौ तेईस का राइट आंसर हो जाएगा वह सत्य कहलाता है। ठीक है, मेरे साथ एक बार, दो बार, तीन बार आप लोग दोहराएंगे। योग दर्शन के अनुसार जिन जीवन में उतार चढ़ाव करने वाले व्यक्ति का वचन सिद्ध होता है वो क्या कह, है ना, तो कहलाता क्या कहलाता है? सत्य कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा योग शिक्षा की देन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा योग शिक्षा की देन नहीं है? तो कौन सा ऐसा योग है जो शिक्षा की देन नहीं है? स्मरण शक्ति की वृद्धि, इंद्रिय नियंत्रण, अपच से मुक्त, एड्स से सुरक्षा। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चौबीस का डी नंबर। ठीक है, क्या हो जाएगा? एड्स से सुरक्षा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, नियमित आसनों से क्या प्राप्त होता है? नियमित आसनों से क्या प्राप्त होता है? सकारात्मकता, शारीरिक सुडौलता, क्रियाशीलता, ये सभी। एक सौ पच्चीस कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है ये। ठीक है, आप लोग इसको खुद ठीक करेंगे, लाइव चैट में इसका आंसर आप लोग बोलेंगे एक सौ पच्चीस का। ठीक है, क्योंकि ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन बहुत ईजिली है, आप लोग इस पर मतलब देखिए एक चीज़ मैं बता दूं, पर्यावरण कुछ हद तक ठीक है या कि वो भी कुछ पर्यावरण जो है और योगा, ये ऐसे टॉपिक हैं कि इनमें मतलब थोड़ा सा यदि आपके अंदर हल्का भी ज्ञान है या कि आप थोड़ी सी भी सोचने की क्षमता रखते हैं तो लगभग लगभग आंसर आप सही करके आएंगे। ठीक है, ऐसा ये विषय ही है। अब जैसे यही क्वेश्चन है, हाँ बिल्कुल राइट, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, आप लोग लाइव चैट आ रहे हैं, बहुत सही है बिल्कुल। डी नंबर, ये सभी यानी कि सकारात सकारात्मकता भी है, शारीरिक सुडौलता भी है और क्रियाशीलता भी है। ठीक है, गुड। आगे चलते हैं। हकला कर बोलने वाले बच्चों को कौन सा आसन करना चाहिए? इस ये इसको इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी करवाया है और ये है ना, इसको मैंने पहले भी करवाया है। ठीक है, रिपीटेड रिपीटेड है। एक सौ छब्बीस का क्या हो जाएगा? ठीक, सिंहासन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस आसन को खाने के बाद किया जाता है? ऐसा कौन सा आसन है जिसे खाने के बाद किया जाता है? एक सौ सत्ताईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीरासन। ठीक, क्या हो जाएगा? वीरासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणायाम कहते हैं श्वास नियंत्रण को, मानसिक नियंत्रण को, शारीरिक नियंत्रण को, गति नियंत्रण को। एक सौ अट्ठाईस प्राणायाम किसे कहते हैं? ए नंबर, श्वास नियंत्रण को। ठीक, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, कुछ चीज़ें मैं थोड़ा सा एक जानकारी दे दूँ आप लोगों को। डिस्क्रिप्शन में बता देना चाहता हूँ, आप लोग थोड़ा ध्यान सुनेंगे। डिस्क्रिप्शन में एक सेकेंड, इसको थोड़ा डिस्क्रिप्शन आप लोग थोड़ा चेक कर लिया करिए, ठीक है। क्या चेक करेंगे डिस्क्रिप्शन, उस पर क्या क्या पड़ा हुआ है। पहला चीज़ तो ग्रुप की लिंक पड़ी हुई है, Whatsaap Group की क्या लिंक पड़ी हुई है, जिस पे हम पीडीएफ वगैरह और भी बहुत सारी चीज़ें, क्लास की लिंक वगैरह भेजते रहते हैं, ठीक है। Whatsaap Group की लिंक पड़ी है। दूसरी, फाउंडेशन क्या होता है, कैसे पेपर होता है, कितने घंटे के होता है, किस प्रकार के क्वेश्चन क्या कैसा आता है, पूरी उसकी जानकारी, उसकी एक वीडियो की लिंक पड़ी हुई है। तीसरा, आपको अपना सिलेबस कैसे डाउनलोड करना सभी विषय के, है ना, जिससे आप लोग पढ़ाई करें। सिलेबस कहलाता क्या, थोड़ा मैं आप लोगों को बता दूं। सिलेबस वो कहलाता है जिसमें सब, उसमें सभी कुछ दिया होता है कि आपके सब्जेक्ट में कितने यूनिट हैं, कि उस यूनिट के अंदर कितने चैप्टर हैं, उन चैप्टर के अंदर देखो यूनिट हो गया, फिर यूनिट के अंदर कितने चैप्टर हैं, फिर इस चैप्टर के अंदर कितने टॉपिक हैं, उन टॉपिक से कितने क्वेश्चन के नम कितने मतलब कितने नंबर के प्रश्न आएंगे, इससे कितना नंबर का आएगा, ये कहलाता है सिलेबस। तो आप लोग सिलेबस डाउनलोड करके पढ़ाई किया करो, ठीक है, ये हो गया। फिर एक पड़ी हुई है what is what is new education policy, मतलब कि आपके उसमें बहुत सारी चीज़ें बताया गया है कि आपके पेपर में कितने दीर्घ उत्तरी, कितने लघु उत्तरी, कितने शॉर्ट क्वेश्चन, कितने कितने नंबर के आएंगे, कैसा क्या, बहुत सारी इनफ सत्रह मिनट की वीडियो वाली सब कुछ उसमें बता दिया गया है, ठीक है। आप लोग उस वीडियो को देखिए। और डिस्क्रिप्शन पे बहुत सारी, हाँ, और इसके पहले पर्यावरण की भी क्लास लगी है, पर्यावरण की पूरी वो प्लेलिस्ट पड़ी हुई है। आप लोग पर्यावरण की यदि क्लास लेना चाहते हो तो प्लेलिस्ट चेक कर लेना है ना, ये चैनल में जाना, प्लेलिस्ट पे जाना, वहाँ पे मिल जाएगा। इस प्रकार से आप लोग सब कुछ देख सकते हैं, देख सकते हैं ना। सो कोशिश किया करिए और क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा रहा करिए। और जो लाइव चैट होती है, लाइव चैट में आप लोग जानते हैं, देखिए मैं आप लोगों को बता दूँ, लाइव चैट में आप लोग ज़रूर लाइव चैट किया करिए। <laughs> उससे होता क्या है, उससे ये होता है, जैसे मान लो ऑप्शन ए है, बी है, सी है, डी है, इसमें मान लो एक्स था, इसमें वाई था, इसमें जेड था, इसमें डब्लू था, ठीक है। तो क्या होता है, जैसे आप लोगों ने वाई बोल दिया, मैं फिर उसका राइट आंसर डब्लू निकला, तो आपके एक बार ज़हन में, एक बार आपके मुंह में ये आंसर भरा रहेगा, डब्लू हमने कभी पढ़ा था, ठीक है। जब आप लोग पेपर में बाय the way बैठ बैठते हैं और ऑप्शन आ जाता है डब्लू, तो आपको याद रहेगा कि हाँ डब्लू हमने पढ़ा था, हो सकता है यही हो, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि इनको आप रट नहीं सकते हैं, क्योंकि लगभग दो सौ के आसपास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इनको आप कहाँ से रट पाओगे, है ना। रट पाना थोड़ा एक असंभव है। जिनको ऐसा लगता है हम पूरे रट सकते हैं तो वो लोग थोड़ा सा मुझे कमेंट करेंगे कि हाँ हम रट सकते हैं। जिनको ऐसा लगता है कि नहीं हाँ आप सही बोल रहे हैं, हम नहीं रट पाते, वो ही मैसेज करना, क्योंकि ऐसा होता है, ठीक है।
उस लाइफ को हमने भी जिया है बड़े बड़े मतलब क्लोज से, बड़े ही पास से, तो उस चीज़ को समझता हूँ मैं, इसलिए आप लोगों के साथ खड़ा रहता हूँ, आप लोगों को हमेशा साथ देता रहता हूँ, है ना, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। सो मिलते हैं कल की क्लास नंबर अगली नौ में। आज के लिए यहीं तक। आप सभी का हमारे इस पूरे लाइव चैट में जुड़े रहने के लिए तहे दिल से शुक्रिया, धन्यवाद।